ये तो सच है कि सरकार ने करोना वाइरिस के बढ़ते कदम को रोखने के लिए लॉकडाउन का फैसला किया लेकिन इस आशंका को भी जुटलाया नहीं जा सकता कि शायद सरकार को भी इस बात की उम्मीद नहीं थी कि करोना वाइरिस इस तरह से देश में अपनी जड़े मजबूत करेगा बहरहाल सरकार ने आँजनता के लिए लॉकडाउन का फैसला किया लेकिन ये कहना भी गलत नहीं होगा कि इस फैसले ने लाखों लोगों के जीवन में ऐसा भूचाल ला दिया कि उनकी जिंदगी का पहिया लडखडाता हुआ नजरा रहा है इस लडखडात में खास कर ऐसे लोग शामिल हैं जिनकी हार तोड मेहनत से घर का चूला जलता है और कई लोगों के पेट की आग शान्त होती है ऐसे लोग लोगडाउन के हताशा और निराशा के बीच मन में मंजल तक पहुँचने की सोच लिए अधिक पैसा खर्च कर वाहनों अलावा पैदल भी घरों के लिए निकल पड़े हैं इस दोरान उन्हें भूग की बेचानी का सामना करने के साथ ही मौसम की तलखी की चुनौती भी जिलनी पड़ रही है लेकिन इनके चेहरे को देखने से साफ पता चल रहा है कि बाहर के सोफे से अच्छी वो घर की चटाई है जो इन्हें अपनी और खीच रही है इन सब के मन में एक ही भाव है सोचिए कि लॉकडाउन के बीच धीमे धके पाउं से घर को लोट रहे इन खामोश लोगों की खामोशी को आवाज मिल जाए तो वो क्या कहती है वो कहती है कि अगर हम घर पहुँच जाएंगे तो सुकून का पानी पी कर भी जी जाएंगे बाहर रहेंगे तो रोजी छिनने के दुख और परिवार कैसे जिन्दा रहेगा इस कोफ्त में ही मर जाएंगे हमारी एक ही मन्जिल है और वो है घर चाहे हमें पेट भरने के लिए किसी के आगे हाथी की उनफेलाना पड़े चाहे खाने के लिए क्यों न घंटो लाइन में खड़ा होना पड़े लेकिन हम घर जाएंगे इश्वर करे कि जल्द से जल्द करोना जैसी बीमारी हमारे देश से चली जाए ऐसा नहीं हुआ तो नचाने कितनों की सांसें इस चिंता में थम जाएंगी कि रोजगार चनने के बाद परिवार का पेट कैसे भरेंगे कुछ इसी तरह की व्यथा है लोकडाउन में घरों को लोटने वाले गरीबों की आपको बता दे कि लोकडाउन के बाद मुंबई, दिल्ली, गुजरात, आदी, जनपदों से चार पहिया वाहन बाइक साइकिल के अलावा पैदल ही हजारों किलोमेटर की दूरी तैकर प्रवासियों के आने का सिलसला जारी है पैदल चलने वालों के पाउं में छाले पड़ जा रहे हैं कभी-कभी लॉकडाउन की परिशानियों की व्यथा सुनाते हुए ऐसे लोग फफख कर रोने लग रहे हैं पेट भरने के लिए लोगों के आगे खाना पानी के लिए हाथ फैला रहे हैं इन्हें देख एक ही दुआ निकलती है कि है इश्वर अबरहम कर अजया क्यों comunque स्ट्टरा रहे हैं